नमस्कार, आज जो कविता मैं आपके साथ साजह करने जा रहा हूँ, वो मूलत संथाली भाषा में लिखी गई कविता है और इसका हिंदी अनुवाद किया है अशोक सिंग ने, कवित्री है निर्मला पुतुल और संध्रा का नाम है नगाड़ी की तरह बज़ते शब्द, जो भारतिय ग्यानपीट प्रकाशन से 2004 में आई थी कविता जो मैं आपके साथ साज़ा करने जा रहा हूँ, इस कविता का नाम है उतनी दूर मद ब्याहना बाबा, निर्मला पुतुल की कविता बाबा, मुझे उतनी दूर मद ब्याहना, जहां मुझे से मिलने जाने खातिर घर की बक्रियां बेचनी पड़े तुम्हें मद ब्याहना उस देश में जहां आदमी से ज़्यादा ईश्वर बसते हूँ, जंगल, नदी, पहार नहीं हो जहां, वहां मत कराना मेरा लगन वहां तो कताई नहीं, जहां की सडकों पर मन से भी ज़्यादा तेज दोडती हो मोटर गाडियां, उचे-उचे मकान और बड़ी-बड़ी दुकाने उस घर से मत जोडना मेरा रिष्टा, जिसमें बड़ा सा खुला आंगन ना हो, मुर्गे की बांग पर होती नहीं हो जहां सुबह, और शाम पिछवाडे से जहां पहाडी पर डूबता सूरज ना दिखे मत चुनना ऐसा वर जो पोचई और हडिया में डूबा रहता हो अकसर, काहिल निकम्मा हो, माहिर हो मेले से लड़कियां उड़ा ले जाने में, ऐसा वर मत चुनना मेरी खातिर कोई थारी लोटा तो नहीं, कि बाद में जब चाहूंगी बदल लूँगी, अच्छा खराग होने पर जो बात बात में बात करे लाठी डंडा की, निकाले तीर, धनुष, कुलहाडी, जब चाहे चला जाए बंगाल, असम या कश्मीर, ऐसा वर नहीं चाहिए हमें और उसके हाथ में मत देना मेरा हाथ, जिसके हाथोंने कभी कोई पेड नहीं लगाए, फसले नहीं उगाई जिन हाथोंने, जिन हाथोंने नहीं दिया कभी किसी का साथ, किसी का बोज नहीं उठाया और तो और जो हाथ लिखना नहीं जानता हो, ह और से हाथ, उसके हाथ मत देना कभी मेरा हाथ ब्याहना हो तो वहाँ ब्याहना, जहां सुबह जाकर शाम तक लौट सको पैदल मैं जो कभी दुख में रूँ इस घाट, तो उस घाट नदी में स्नान करते तुम, सुन कर आ सको मेरा करुण विलाप महुआ की लट और खजूर का गुड बना कर भेज सकूं संदेश तुम्हारी खातेर उधर से आते जाते किसी के हात भेज सकूं कद्दू, कोहडा, खेकसा, बरबट्टी, समय समय पर गोगो के लिए भी मेला हाट बाजार आते जाते, मिल सके कोई अपना, जो बता सके घर गाओं का हाल चाल चितकबरी गईया के बियाने की खबर दे सके जो कोई उधर से गुजरते ऐसी जगह मुझे बियाना उस देश में बियाना जहां इश्वर कम आदमी जादा रहते हों बकरी और शेर एक घाट पानी पीते हो जहां वहीं बियाना मुझे उसी के संग बियाना जो कबुतर के जोड़े और पंडुक पक्षी की तरह रहे हरदम साथ घर बाहर खेतों में काम करने से लेकर रात सुख तुख बाटने तक चुन्ना ऐसा वर जो बजाता हो बासूरी सुरीली और धोल मादल बजाने में हो पारंगत वसंद के दिनों में ला सके जो रोज मेरे जुड़े के खातिर पलाश के फूल जिससे खाया नहीं जाए मेरे भूखे रहने पर उसी सिद्याला मुझे ये संग्रा मेरे पास बहुत सालों से है मैं जब स्कूल में था तब मैंने ये संग्रा खरीदा था और मैं खुद ज़ारखंड से तालुक रखता हूँ मेरा बचपन वहीं बीता बैंगलोर में आने से पहले ज़ारखंड में ही पला बढ़ा और मेरी मा खुद संथाल परगना से है वो संथाल डी जो स्टेशन है वहीं से हम ट्रेन पकड़ते थे मा के गाउं जाने के लिए वहीं से उतर के फिर हम ननिहाल जाते थे तो यह जो एक संथाल जो इलाका है वहां का जो जन जीवन है वो बिल्कुल यहां पर स्पष्ट दिखाई देता है कविता में और इसलिए भी यह कविता मुझे बहुत जादा प्रिय है क्योंकि यह जिस तरह के जन जीवन की बात करता है उसे मैंने अखों से अपने आखों के सामने देखा है इस कविता में जो बात मुझे बहुत पसंद आती है और मैं किसी और तरह की कविता को कमतर नहीं आक रहा लेकिन मुझे वो कविता पसंद आती है जिसमें कभी खुद को वल्लरेबल दिखाए वो अपनी असुरक्षा की भावना को दबाए नहीं उसे बिल्कुल उजागर करे वो अपनी कम्यों को या ऐसा कहें उसमें जो भी चिंटाएं हैं डर हैं उनको लेकर वो मुखर हो ना कि उनको दबाने की कोशिश करे या ऐसा देखने में आता है कि और उन्हें पूरा हक है क्योंकि उन्हें इतना दबाया गया है वो हमेशा से एक ऐसा पक्ष है जिसका क्रोध फूटने का पूरा अधिकार है लेकिन स्त्री और डलित विमर्ष की कविताओं में अकसर कविताओं का जो अंतरनिहित जो इमोशन होता है जो भावना होती है वो अकसर क्रोध की भावना होती है और मुझे ऐसा लगता है कि कविताओं में कवी जो खुद को क्रोध में आकर कविताओं कहता है वो भी ठीक है लेकिन कवी जब खुद को अपने पाठक से श्रेष्ट मनताता है यानि पाठक को जाड़ देता है या पाठक से एक तरह का इलिनेशन तयार कर देता है अपने और पाठक के बीच में उन कविताओं की अब वो आधुनिक मिजाज की कविताओं नहीं होती नजरूल इसलाम की कविताओं है बॉलो बीर चिर उन्मतों मोशीश वो पूरी कविता में खुद को अंधर, तूफान, समुद्र, क्या नहीं मतलब सारे ग्रीक भगवान के अस्त्र शास्त्र सब वो खुद को मतलब डिकलेर कर देते हैं तो उस तरह की कविता का एक जमाना था जब कवि खुद को अपने पाठक से बहतर या उससे एक पेडेस्टल उपर रहकर अपने पाठक से बात करता था लेकिन आज के मिजाज में ऐसी कविताओं जादा पसंद की जाती है मुझे ऐसी कविताओं जादा पसंद आती है जिसमें कवी अपनी बात कह रहा हो, उसका क्रोध भी फूटे, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन वो पाठक्स के साथ alienation ना create करे, वो उससे अलग खुद को ना दिखाने की कोशिश करे, ऐसा तब होता है जब कवी का जो वाइसे वो वल्लरेबल होता है, उसमें उसकी सा सारी असुईधाएं, वो सारी बाते निकल कर आती है, इसका मतलब यह नहीं है कि कवी खुद को बिल्कुल मट्टी पलीद कर दे, ऐसा कर दे कि वो कुछ है ही नहीं, जैसे इस कलता में भी आप देखिए, कोई थारी लोटा तो नहीं, कि बाद में जब चाहूंगी बदल ल कवीता का जो मेटा पोईट्री है, उसकी जो कभी कहने की कोशिश कर रहा है, वो यही है कि वो अपना वर खुद चुमना चाहती है, वो अपने बाबा से कह रही है, लेकिन इतने सारे कंडिशन्स रख रही है, कि कही न कहीं, वो अपने बाबा से भी प्रश्न कर रही है, औ तो ऐसा नहीं है कि स्ट्रीविमर्श की कविताओं में क्रोध नहीं फूटना चाहिए, लेकिन वो अलगाओ ना पैदा करे, और उसका मुझे सबसे बढ़ियां उदारन जो हमारे समय की कविताओं में मुझे देखने को मिला है, उन में से एक ये कविता मुझे लगी, जो अध्भूत बात है, और जो एक मॉडनिजम की तरफ हम दोड रहे हैं, जहां मन से भी तेज मोटर गाडियां दोडती हैं, उन सब को बिलकुल नकारते हुए, एक आधिवासी कवित्री अपनी बात कह रही है, उसे कैसा वर चाहिए, उसे कैसा जीवन साथी वो देखना चाह रहे, सुख दुख बातने से लेकर खेतों में काम करने तत, तो अध्भूत अभी रहती है, और इस वज़े से कविता मुझे बहुत प्रिया है, मैं यह भी स्विकार करना चाहूंगा, कि अपनी शुरुवाती कविताओं में मैं इनसे काफी प्रभावित था, जब मैं पोईटिव वॉइसे बहुत और भी सामने आएं और अपनी बात रखें, मैं इसी उमीद में जीता हूँ, मैं चाहता हूँ कि अच्छी कविताओं और पढ़ने को मिले, तो इसी के साथ आज का जो यह वर्क्शॉप, पॉड्कास्ट का जो एपिसोड है, उसे मैं खदम करत हूँ, हम कल फिर मिलेंगे एक और नई कवितार, एक और नई कवी या कवित्री के साथ, आप बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना समय दिया, आप स्वास्त रहें, सानन्द रहें, कल मिलते हैं, नहीं हुआ।